महाराज युधिष्ठिर ने भगवान कृष्ण से पूछा कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी को क्या कहते हैं? तब भगवान कृष्ण ने बताया कि कार्तिक मास में कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी को रमा एकादशी और रंभा एकादशी भी कहते हैं। इस एकादशी का व्रत करने वाला मनुष्य सब पापों से छूटकर मोक्ष को प्राप्त होता है। भगवान कृष्ण ने महाराज युधिष्ठिर को इस व्रत की कथा इस प्रकार बताई। भगवान कृष्ण बोले कि इस व्रत की कथा बहुत ही पौराणिक है। एक बार मुचुकंद नाम का एक राजा था। वो बड़ा ही प्रतापी राजा था और कई देवता उसके मित्र थे। उसके चंद्रभागा नाम की एक कन्या थी। उसने चंद्रभागा का विवाह शोभना नामक एक राजकुमार के साथ कर दिया, लेकिन वो राजकुमार शरीर से बहुत ही दुर्बल था। एक बार चंद्रभागा अपने पति के साथ अपने पिता के महल में आई हुई थी, तो दूसरे दिन एकादशी का व्रत था। राजा के राज्य में सारे मनुष्य एकादशी का व्रत करते थे, यहाँ तक कि जानवर भी उस दिन कुछ नहीं खाते थे। तो चंद्रभागा ने अपने पति से कहा कि कल एकादशी का व्रत है, आपको भी करना पड़ेगा, लेकिन आप शरीर से बहुत ही दुर्बल हो, तो आप ये व्रत कैसे करोगे? तो शोभना ने कहा कि मैं अवश्य ही एकादशी का व्रत करूँगा। तो तब उसने दूसरे दिन एकादशी का व्रत किया, लेकिन वो शरीर से बहुत ही दुर्बल था, तो शाम तक वो भूख से व्याकुल हो गया और रात तक उसकी मृत्यु हो गई। तो राजा ने फिर उसका अंतिम संस्कार किया, लेकिन उसकी मृत्यु रमा एकादशी वाले दिन हुई थी, इसलिए उसे अगले जन्म में देवनगरी का राजा बनना बनने का फल मिला। तो एक बार मुचुकंद के राज्य का एक पुरोहित सोम शर्मा देवनगरी गया, तो वहाँ जब उसने राजा को देखा तो वो पहचान गया कि ये तो शोभना है। तो फिर उसने वापस आकर चंद्रभागा को सारी बात बताई। तो चंद्रभागा ने कहा कि मैं उस राज्य में जाकर अपने पति के राज्य को स्थिर करूँगी, क्योंकि राजा ने सोम शर्मा को बताया था कि ये जो राज्य है ये स्थिर नहीं है, कि अगर तुम वहाँ मुचुकंद के राज्य में जाकर चंद्रभागा को इस बारे में बताओ तो वो इस राज्य को स्थिर कर सकती है।
तो चंद्रभागा ने सोम शर्मा से कहा कि आप कोई ऐसा उपाय बताइए जिस तरह के मैं शोभना का राज्य स्थिर कर सकूँ। तो सोम शर्मा ने अनुष्ठान करके उस पर जल छिड़का तो वो दिव्या हो गई। वो फिर पति के राज्य में पहुँच गई। वहाँ जाकर उसने शोभना को अपनी सारी एकादशियों का व्रत का फल दे दिया, जिससे कि शोभना का राज्य स्थिर हो गया और सब प्रसन्नता पूर्वक रहने लगे। इस तरह से जो कोई भी रमा एकादशी का व्रत करता है तो उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं और वो इस लोक में सुख भोग कर अंत में वैकुंठ को प्राप्त होता है। बोलो कृष्ण जी महाराज की जय।